चली आपको ये दिखाते हैं कि संसद में जो कूदने वाला शक्सा जिसकारा मनुरंजन बताया जा रहा है उसका आखिर जूट कैसे बेनकाब हुआ है ग्राफिक्स के जरी आपको जरा समझाने की कोशिश करते हैं मनुरंजन का जूट बेनकाब हो गया है घर वालों को इसकी जानकारी दीकेपर फोन का इस्तिमाल यहां पर किया जा रहा था हाला कि हकीकत यह है कि स्मार्ट फोन पर जो सिगनल है वो एप से जुड़ा हुआ था इसके अलावा आप देखिए घर वालों को क्या बताया कि स्वामी विवेकानन की किताब वो पड़ा करता है लेकिन सच क्या था किताब वंपंति और बागी जो विचारक है उनकी मिली है यानि कि विचारधारा आप जो सोच है वो कैसी थी यह भी सामने आ गई घर वालों को बताया कि बैंगलूरू वो जा रहे हैं लेकिन हकीकत यह है कि दिल्ली आकर इस पूरे हमले की जो वहाँ पर पूरा वार्दात हुई उसकी जो साज़श है वो रची जा रही थी इसके अलब आप देखें घर वालों को जानकारी ये दी कि खर्च के लिए तीन हजार रुपे लिए हैं लेकिन फ्लाइक से दिल्ली तीन हजार में आकर कैसे आ गया क्या महस तीन हजार रुपे या और भी पैसे किसी ने दिये थे या इसी की इस वक्त जांच परताल भी की जा रही है ये वो जूट है जो बेनकाब हो चुका है मनुरंजन जो संसत के भीतर कूतता है और उसके बाद आप देखिए हर कोई सन रह जाता है कि लोक सभा जहां पर जो सिक्योरिटी है वो इतनी टाइट होती है आखिर कैसे उसे बेद कर ये भीतर घुश जाता है इसी के हमारी की इस घटना में राजस्तान के नागौर का रहने वाला महेश भी शामिल होने वाला था ही बदल दिया था पुलिस सूत्रों के मुताबिक पूर्टाश में आरोपी ललित ने ये बताया कि घटना के बाद लोगों के छिपने और दूसरी चीजों के इंतिजाम करने के जिमदारी महेश पर थी इसी लिए ये तैह हुआ था कि महेश दिली नहीं जाएगा बलकि वो राजिस्तान के नागौर में ही रहेगा और घटना के बाद जब आरोपी वहाँ पहुचेंगे तो उनके रुकने की विवस्था करेगा हालाकि संसत के अंदर और बाहर हुई इस घटना के बाद पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफतार कर लिया था सिर्फ आरोपी लले थी दिली से नागौर पहुच रहा था इसके बाद महेश ने उसके ठैड़ने का इंतिजाम करवा दिया इसलिए पुलिस महेश को संसत की सुरक्षा में सेंद लगाने की साज़श में बराबर का भागिदार मान रही है महेश राजसान के नागौर जिले का रहने वाला है और वो वहां मजदूरी करता था और वो वहां मजदूरी करता है सूत्र बताते हैं कि महेश लगातार इस साज़श में शामिल आरोपियों से बात भी करता था लेकिन दिल्ली पुलिस के पैरो तले जमीन तब खिसक गई जब ये पता चला कि ललित ने संसत की सुरक्षा में सेंध लगाने के लिए प्लैन भी भी तयार कर रखा था पुलिस सूत्रों की अगर माने तो ललित ने संसत के बाहर स्मोक कलर अटाक करके हंगामा खड़ा करने के लिए एक दूसरा प्लैन भी बना लिया था और उस प्लैन बी के तहट अगर नीलम और अमोल अपने काम में फेल हो जाते तो वहाँ प्रिदर्शन के लिए महेश और कैलाश नाम का एक और शक्स तयार था मतलब ललित ने संसत के बाहर हंगामा खड़ा करने के लिए पूरी तयारी कर रखी थी सूत्रों के मताबिक पूश्टाश के दुरान ललित ने ये भी दावा किया कि नीलम और अमोल संसत के बाहर नहीं पहुँच पाते तो कैलाश और महेश घटना को अंजाम तक पहुँचाते मतलब इस घटना के वक्त ना सिर्फ ललित संसत परिसर में मौजूद था बलकि कैलाश और महेश भी आसपास ही पूरी घटना पर नजर बनाई हुए थे महेश वही है जिसके साथ ललित ने थाने में सरेंडर कर दिया है आरोफ है कि महेश नहीं राजस्तान के नागौर में ललित को पनाह दी थी सूत्र ये भी बताते हैं कि पूश्टाश में कैलाश का नाम सामने आने के बाद पोलिस ने उसे भी हिरासत मिले लिया पुलिस की टीम कैलाश और महेश से पूछताच कर रही है ताकि पूरी साज़िश से परदा उठाया जा सके